मैं doctor Vinant Bhargava, senior consultant nephrologist, Sir Gangaram hospital, New Delhi, आपसे बात करने वाला हूँ Diabetes और उसकी प्रॉब्लम्स Kidney के साथ। Diabetes जैसे हमें मालूम है एक एपिडेमिक प्रपोर्शन में इंक्रीज़ हो रहा है। हमारे कंट्री में Diabetes का जो तनाव है वो साल बाय साल इंक्रीज़ होए जा रहा है। Diabetes एक ऐसी बीमारी है जिसमें ब्लड का शुगर इंक्रीज़ होता है और जिसका treatment अगर सही टाइम पे ना स्टार्ट किया जाए तो वो अपनी कॉम्प्लिकेशंस आपको दिखाता है। तो Diabetes को डायग्नोसिस में हम कैसे करते हैं? Diabetes का डायग्नोसिस के अंदर सबसे पहले कोई भी इंसान जिसको बहुत ज़्यादा पेशाब आ रहा हो, बहुत ज़्यादा भूख लग रही हो, वेट लॉस हो रहा हो, वो अपना जब टेस्ट कराता है और देखता है अपने ब्लड के अंदर, तो उसकी ब्लड शुगर फास्टिंग में और खाना खाने के दो घंटे के बाद, जिसको पोस्ट प्रैंडियल ब्लड शुगर कहते हैं, उसमें एलिवेटेड या बढ़ी हुई आती है। उस लेवल पे दो काम हो सकते हैं। एक काम यह है कि आप treatment कराएं, दूसरा काम यह है कि आप इसके बारे में भूल जाएं। जो लोग इसका treatment कराते हैं, जिसके अंदर डाइट कंट्रोल होता है और दवाइयाँ होती हैं, वो लोग Diabetes की कॉम्प्लिकेशन के शिकार कम होते हैं। अब Diabetes की सबसे इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन Kidney पे आती है। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि Kidney का रोग सबसे ज़्यादा पेशेंट्स Diabetes वाले होते हैं। Diabetes के और भी दूसरे जो जगह पे वो इफेक्ट कर सकती है वो है ब्रेन, आपकी आंखें। आपकी आंखों की नज़र जो है कुछ सालों में जा सकती है क्योंकि वो आंखों के पर्दों को इफेक्ट करती है। हार्ट के अंदर भी Diabetes का इफेक्ट होता है, हार्ट की नलियां तंग कर देती है और उसके साथ हार्ट अटैक्स हो सकते हैं। ब्रेन की ब्लड की सप्लाई कम कर सकती है। ब्रेन की जो आपकी आर्टरीज़ हैं उसके अंदर कैल्शियम के जमा होने से Diabetes के वजह से आपको स्ट्रोक्स हो सकते हैं। उसके अलावा नसों के अंदर, जिसको नर्व्स कहते हैं, उसके अंदर जमा होके Diabetes जो है आपकी नसों को वीक करके पैरों में दर्द, हाथों में दर्द, ये सब चीज़ें कर सकती है। तो एक बार जब हमारे पास आप आते हैं और हम देखते हैं कि आपका शुगर ज़्यादा है, तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप अपनी दवाई जो है वो टाइम पे लें और अपना चेकअप और अपना लाइफस्टाइल, लाइफस्टाइल का मतलब ये है अपनी डाइट को चेंज करें और फिज़िकल एक्टिविटी जिसको एक्सरसाइज कहते हैं उसको स्टार्ट करें।
स्मोकिंग Diabetes के साथ कभी नहीं जाती है। स्मोकिंग वाले पेशेंट जो डायबिटिक होते हैं उनको कॉम्प्लिकेशन के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई होते हैं एज़ कंपेयर टू जो स्मोकिंग नहीं करते हैं। और यही सेम प्रॉब्लम तंबाकू वालों के साथ है। तंबाकू एंड स्मोकर्स यूज़ करने वाले जो हैं उनकी Diabetes रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस दूसरी पॉपुलेशन जो नहीं यूज़ करती उससे ज़्यादा होता है। तो Diabetes Kidney को किस तरीके से असर करती है? Diabetes का डायरेक्ट असर Kidney के छन्नियों के ऊपर, जिसको हम नेफ्रॉन कहते हैं, और उसके अंदर जो छन्नी होती है जिसको हम ग्लोमेरुलाई कहते हैं, उसके ऊपर पड़ता है। Kidney की छन्नियाँ जो हैं उसको वीक करके वो प्रोटीन की लीकेज पेशाब से स्टार्ट कर देता है। प्रोटीन की लीकेज अगर शुरुआत में पकड़ी जाती है और उसका इलाज किया जाता है तो Diabetes रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन Kidney के ऊपर रिवर्स किए जा सकते हैं। पर जैसे जैसे टाइम निकलता है और प्रोटीन ज़्यादा पास करता है तो उस केस के अंदर आपकी Kidney के अंदर इरिवर्सिबल डैमेज हो जाता है। फिर उसके बाद अगर आप अपनी Diabetes कंट्रोल रखते हैं तो आपकी डिजीज़, जिसको हम डायबिटिक Kidney डिजीज़ कहते हैं, वो प्रोग्रेस करती है, लेकिन स्लो स्पीड से प्रोग्रेस करती है। अगर आप उस टाइम पे भी अपनी शुगर का ध्यान ना रखें, ब्लड प्रेशर का ध्यान ना रखें, तो उस टाइम पे आपकी Kidney का रोग जो है टाइम से ज़्यादा और बहुत फास्ट प्रोग्रेस होके आप डायलिसिस पे जा सकते हैं। डायबिटिक पेशेंट्स को जिनमें Kidney की दिक्कत हो और प्रोटीन लीकेज हो, उनको आयुर्वेदिक या कोई ऑल्टरनेटिव मेडिकेशन से थोड़ा ध्यान रखना होता है। यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अपने टेस्ट साइमल्टेनियसली कराने चाहिए। पेन किलर्स, पेन किलर्स जो हैं वो डायबिटिक पेशेंट्स जिनके Kidney से प्रोटीन निकल रहा है उसकी Kidney को और वीक करते हैं और टाइम से पहले ही आपका डायलिसिस स्टार्ट हो सकता है। तो दोस्तों, अगर सपोज आपको Diabetes है और Kidney से आपका प्रोटीन निकल रहा है तो सबसे पहले आप अपना Diabetes और ब्लड प्रेशर और अपनी लाइफस्टाइल को कंट्रोल रखें। एक नेफ्रोलॉजिस्ट को ढूंढें जो आपके Kidney के फंक्शंस को रेगुलरली मॉनिटर करता रहे। एंड मानो कि अगर आपको लेट स्टेज पे पता चलता है कि आपको Diabetes रिलेटेड Kidney डिजीज़ है और आपका डॉक्टर आपको कहता है कि आपकी Kidney में रिकवरी नहीं होगी, तब भी आप हताश ना होएं। इसकी भी दवाइयाँ आती हैं जिसके साथ आपका रोग को स्लो डाउन किया जा सकता है। तो मानो अगर आपको बिल्कुल एडवांस स्टेज के ऊपर आपको पता चलता है जिसके अंदर आपका Kidney फंक्शन मात्र सिर्फ एक परसेंट या दो परसेंट रह गया है, ऐसे पेशेंट जो हैं लगातार दवाई लेने के बावजूद भी डायलिसिस पे जाते हैं। और जब आप डायलिसिस स्टार्ट करते हैं तो आपके डॉक्टर आपको समझाते हैं कि डायलिसिस दो प्रकार के होते हैं किसी भी डायबिटिक Kidney डिजीज़ पेशेंट के। एक तो खून से होता है और दूसरा होम डायलिसिस जिसको वाटर डायलिसिस कहते हैं।
सबसे इंपॉर्टेंट जो इलाज और सबसे अच्छा इलाज किसी भी किडनी का पेशेंट का जो डायलिसिस पे चल जाता है वो है किडनी ट्रांसप्लांट, मानो किडनी को चेंज करना। तो किडनी एक बार आपकी चेंज हो जाती है क्योंकि आपके शरीर में सिर्फ एक ही अंग जो है वो सबसे ज़्यादा इफेक्टेड है और वो है किडनी। और इसकी वजह से आप जब डायलिसिस पे जाते हैं तो डायलिसिस पे जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं उनकी आयु नॉन डायबिटिक पेशेंट्स जो डायलिसिस पे हैं उससे कम होती है। तो इसलिए जाहिर सी बात है कि अगर एक डायबिटिक पेशेंट डायलिसिस वाला अगर अपना ट्रांसप्लांट कराता है तो उसकी ज़िंदगी बहुत लंबी हो जाती है एज़ कंपेयर टू जब वो डायलिसिस पे रहता है। अब ट्रांसप्लांट करने के बाद भी आपको Diabetes का कंट्रोल रखना बहुत ज़रूरी होता है। स्मोकिंग आप कभी नहीं कर पाएंगे और आपको रेगुलर अपने चेकअप करा के अपने शुगर का पूरा ध्यान रखना होता है, नहीं तो नई किडनी के अंदर भी Diabetes रिलेटेड चेंजेस होने की वजह से नई किडनी भी कुछ सालों में प्रोटीन लीकेज से वो भी अफेक्ट होके ख़राब हो सकती है टाइम से पहले। तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, दोस्तों, I hope आपको इस इंफॉर्मेशन से कुछ फ़ायदा होगा। अगर आप इसके बारे में और जानना चाहते हैं तो I am Dr Vinant Bhargava, senior consultant, Sir Gangaram Hospital, New Delhi. Thank you very much.